वाइरल बुखार का लगातार कहर जारी वाइरल बुखार के तीस और बच्चे अस्पताल में भरती हैं 117 मरीजों का इलाज जारी कोरोना की भी हो रही है जांच जैई इनसे फलाइटिस का पहला केस मिला है वाइरल बुखार के तीस और बच्चे अस्पताल में भरती कुरोना के बाद वाइरल फीवर ने लोगों के जहन में देशित पैदा कर दी है 117 मरीजों का इलाज वारी है और जैई इनफलाइटिस का आपको बता देखे एक वरीज मिला है जैई एनसिफलाइटिस का पहला केस मिला है वाइरल बुखार के तीस और बच्चे अस्पताल में भरती के गए 117 मरीजों का इलाज जारी मुझफरपुर में सबसे जादा हाल बेहाल है आपको बता देखे मुझफरपुर में लगातार मरीज मिल रहे हैं और इसकी वज़े से लोगों को तमाम तरीके की दिक्कतों का सामना करना पर रहा हैं मुझफरपुर में लगातार वारिल बखार का कहर देखने को मिल रहा है कुरूना के बाद लोगों के अंदर वारल बखार का देखने को मिल रहा है लोगों को तमाम तरीके की समस्याओं का सामना करना पर रहा है लोग देशित में हैं आपको बता दे की मौतों का आकड़ा भी काफी तेजी से बढ़ रहा है एक से सित्रा मरीजों का इलाज आ रही कुरूना की भी जाच लगातार की जा रही है स्पतालों में बेड खाली नहीं है और जिस तरीके से लगातार मरीज बढ़ते जा रहे है हलाकि करोना की पुष्टी नहीं हो रही है लेकिन ये वारिल फीवर लोगों को जरूर डरा रहा है जई एंसेफलाइटिस का पहला केस भी मिला है और और आप दल्लिस से खबर